ही वाट्सअप टेकी पीपल सैम हेर तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप फाइब वॉसम एन्रॉइड आप्स के बारे में तो बीना टाइम वेस्ट करें वीडियो को सुरू करते हैं इस application का यूज करके आप रिल्लैक्सिंग साउंड सुन सकते हो और रिलाक्सिंग हो सकते हो इसमें आपको अलग-अलग काटेग्रीज मिल जाते हैं and हर एक music का length 30 minutes मिल जाता है मैं इस application को 3 दिनों से try कर रहा हूं and ये really awesome application है तो आप भी इस application को एक पार जरूर try करो second application is dub music player basically ये एक music player application है and इसमें आपको attractive interface देखने को मिल जाता है like visualizer effects देखने को मिल जाता है and attractive volume slider मिल जाता है and यहाँ पर आपको कुछ option मिल जाते हैं जिसे आप enable or disable कर सकते हो इसमें आपको equalizer का option मिल जाता है यहाँ से आप अलग-अलग music effects try कर सकते हो like bass बढ़ा सकते हो and virtualizer बढ़ा सकते हो as well as यहाँ पर आपको songs, artists and album का section मिल जाता है जैसा कि other music player application में मिलता है उपर की तरफ three dot menu में आपको और भी features मिल जाते हैं आप इसे try कर सकते हो इसमें आप setting पर tap करते हो then change theme पर tap करते हो तो यहाँ पर आपको काफी attractive themes मिल जाते हैं जिसे आप try कर सकते हो third application is wallify basically यह एक wallpaper application है इसमें आपको full HD में best wallpapers देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर आपको latest का tab मिल जाता है यहाँ से आप सारी latest wallpapers try कर सकते हो यहाँ पर आपको popular का tab मिल जाता है यहाँ पर आप most download and famous wallpapers try कर सकते हो यहाँ पर आपको categories का section मिल जाता है यहां से आप अलग-अलग categories में अलग-अलग wallpapers try कर सकते हो यहां पर आपको सभी phones का stock wallpapers का collection मिल जाता है आप इने try कर सकते हो और यहां पर आप अपना खुद का wallpaper upload भी कर सकते हो फोर्थ application is duplicate files fixer basically इसका यूज़ करके आप अपने phone और SD card से duplicate files delete कर सकते हो इस application को open करने के बाद आपको कुछ permission allow कर देना है then यह work करने लगेगा यहां पर आपको अलग-अलग section मिल जाते हैं like audio, videos, pictures, documents and full duplicate scan तो आपको इसमें से किसी एक को tick करना है then scan now पर tap करना है तो यह कुछ देर scan करके duplicate files को find कर देता है तो आप यहां से इसे backup कर सकते हो या फिर delete कर सकते हो फिफ्थ application is virtual hologram basically यह एक image editing application है और इसका use करके आप अपने image में hologram effects add कर सकते हो तो app open करने के बाद simply आपको gallery पे tap करना है then कोई साभी एक image select कर लेना है तो यहां पर आपको बहुत से effects मिल जाते हैं लाइक यहां पर आप hologram frame try कर सकते हो और ऐसे ही और भी effects try कर सकते हो image filters try कर सकते हो image पर text type कर सकते हो काफी simple and attractive application है आप use करोगे तो पता लग जाएगा सो गाईज यह थे top 5 awesome apps सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please इस वीडियो को like कर दो share कर दो and अपने इस interesting channel को please subscribe करो ताकि मैं और भी interesting videos आपके लिए ला सकूँ तो मिलते हैं अपने किसी और interesting video में तब तक के लिए चलता हूँ यार बाई